जो फ्लाई ओबर हैं तो भाई बस तो भाई निकल चुके हैं राइड पर राइड पर यहां ट्रैफिक पुलिस इतनी ज्यादा है कि हर अगर आप आगे रास्ते पर मुड़ोगे वहां मुड़ते ही आपको दिखेंगे ट्रैफिक पुलिस वाले तो बिल्कुल भी गलती ना करें इस एरिये में आके यह इंडिया गेट के पास का एरिया है पूरा और यहां पर आगर बिल्कुल भी भाई यह ना सोचे कि मैं रैड लाइट ट्रॉस कर लूँ मुझे कोई नहीं दे हमने की बाई भागने की वज़ा से वो पकड़े जाते हैं और फिर उनका कट जाता चलान एसमारे फायाने के लिए कि हम कोई फायदा है क्योंकि अगर हम स्पीड में जा करके रेड लाइट क्रॉस कर लेंगे उसके बाद में आगे से कोई आ रहा होगा तो भाई वह हमारे गाड़ी उसकी लग सकती है तो वह चीज भाई वह चीज सब कुछ देखना पड़ता है रास्ते पर अगर आप रोड तो यहां पर देख रहे हुआ पुलिस बहुत जादा है और चारा तरफ ट्रैफिक पुलिस खड़ी हुई है आप यहां देख सकते हैं सामने सामने इधर भी पुल के नीचे भी रेड लाइट से लेफ्ट लेते भी तो भाई किदर भी जाओगे आपको ट्रैफिक पुलिस म तो भाई स्टार्ट हो गई इनकी गाड़ी काफी देड़ से लग रहे थे बंदों भी फिर से इसकी रेस को पकड़ के रखो तो भाई इनकी गाड़ी स्टार्ट हो गई थी लेकिन फिर से बंदों गई तो हमने स्टार्ट की तो भाई एक किक में गाड़ी स्टार्ट हो गई थी लेकिन वो फिर से बंदों गई और रेड लाइट है यहां पर रुक करके कुछ इसी की हेल्प भी नहीं कर सकते इतनी क्योंकि पीछे से ट्रैफिक जो है वो औरन बजाते रहेंगे लोग इस वज़ा से तो दिल्ली के जो भाई रास्ते हैं काफी ज़्यादा बढ़िया बनाये हुए हैं दिल्ली के रास्तों पर बस यह अच्छा है कि सफाई मिलती है लेकिन यह अच्छी बात है कि सफाई हमे तो आपको बोर्ड मिलेंगे यह मैं आपको काफी वीडियो में बहले भी बता चुका हूं अगर आप दिल्ली में चल रहें तो आपको ज्यासा तर बौरड देखेंगे तो बोर्डों को पढ़कर अगर आपको नहीं पता है कोई लोकेशन तो यह जो बनाहुआ है यह काफी पूराना हो गया है लेकिन अभी तक वर्किंग कंडिशन में है पूरा चालू रहता है मैंसा चलता रहता है यह आपको देख रहा है जो और इसकी ऊचाई काफी जादा है और एकडम रोड के किनारे पर बना हुआ है तो यह आउटर रिंग रोड है यह जिस पर मैं चल रहा हो भी और रिंग रोड है यह सारे पूरा रास्ता हैं यहां पर जो दिखेगा आपको पूरा खाली देखेगा बस कस्मीरी गेट के पास जब पहुता ही रहास्ता थोड़ा सा ट्रैफिक होता है वाँची पूरा रास्ता खाली मिलेगा कुछ लोग मैंने देखा है कि हाईव ये रस्ता ये मतलब चाहर लाइन का रास्ता है इस चीज़ का थियान रेखिए हमेशा गाड़ी को जो चलाई है तो हमेशा अपनी लाइन में चलाई है क्योंकि लाइन में अगर हम गाड़ी नहीं चलाते तो हम जो पीछे से जो बंदे आ रहे हैं गाड़ी चला रहे हैं उनको प्रॉब्लम होती है अगर हम line से चलेंगे तो किसी को कोई problem नहीं होगी तो थोड़ा सा ध्यान में रखते हुए चलीए रास्ता पर और ये लाल के लिए का पीछे की side का रास्ता है लाल के लिए का back side है पूरा तो back side में PK movie जब आई थी तो दिल्ली का यहां का शौट दिखाय हुआ था उसमें जहां आमिर खान शूसू करकते हुए दिखाये गए थे वो जगा यहां पर है जहां से उन्हें पोलिस उठा के ले जाती है ये बहुत ही बढ़िए लोकेशन है कि मिलता है हम ऐसा कभी भी आते है तो और बहुत बड़िए साफ साफाई रहती है है यहां पर हमारे left hand side हनुमान मंदिर है जो सबसे ज़्यादा है दिल्ली में हनुमान इस यह कस्यिरीरी गेट का यूटन है अगर आपको सास्थ्री परक से लाल के लिए जानाए तो आपको दो रास्ते से यूटन ले सकते हैं यहां से आगर आप सीधह जाना चाहते हैं आपको नैशिनल हाइवेर पकड़ना है सास्थ्री Bijक की साइट से तो इस वाले पौल का किलो मीटर आगे है तो लेकर चलेंगे हम सिगनेचर बिज पर भी एंबुलेंस को हमेशा रास्ता देना चाहिए एंबुलेंस जब भी आती है अपके पीछे होती है तो उसको जरूर साइड दीजिए क्योंकि एमर्जेन्सी एंबुलेंस को बहुत ज्यादा उसमें बन्दे की जान खत्रे में हो सकता है तो कभी भी मत लीजिए अबुलेंस को हमे 0 Sm छeken मेन सुर्फ हमारे और लाम don पुराने वाले पुराने वाले पुराना वाला बजीरवाद का पुल यह जो है वो न्यूव सिगनेचर ब्रीज है किसे हम जा रहे हैं और बिज के बाई आपको बिज के पास यह जो फ्लाई वर है तो अभी अंकल बच गए थोड़ा सा अगर मेरी गाड़ी और जादा स्पीड में होती आंकल के टूट जाते तो भाई बस वाले को देख रहे हूं अब क्या कट मार के ले गई है वाई बस वगेरा के ड्राइवर जो है पताने दारूबी के चला रहा है क्या कर रहा है यह क्या देखने के बाद में के जो फाइक मेरी लगा हुआ है तो भाई मेरे से रेस लगाने लग जाते हैं अगर मैं इनसे आगे निकलने के उकोशिश करूंगा ते और ज़्यादा तेज गाड़ी को बगाएंगे और यह ठुक भी सकते हैं आगे जाने के चक्कर में तो इसलि देखना पड़ता है रास्ते पर अगर आप चल रहे हैं तो और इतने कंट्रोल से गाड़ी को चलाईए कि आपके आगे अगर अचानक से कुछ कोई जानवर आजाए या फिर कोई भी आजाए तो उससे वहां से निकल सकें आप इसे स्पीट से गाड़ी चलाईए अपनी औ मुझे हेलमेट का सीसर जो है वो बंद करना पड़ा और ऐसे लोगों का चलान नहीं होता भाई तो ऐसे लोग ऐसी गाड़ियों करना चाहिए जो दुआ देती है गाड़ियां ध्यान रखिए इस चीजिका गाड़ी का पॉलिशन जरूर कराईए अब यह पूरे में दुआ अड़ाते हुए जा रहे हैं लोगों को कितनी प्रॉब्लम हो रही है लेकिन इनको क्या है कि यह से आगे हैं इनको कोई फरक नहीं पड़ेगा उस चीज से तैंक गॉड़ यह पीछे चले गए मिलते संडे को दुपारा